नमस्कार दोस्तों, मैं ashish antil कैलेंडर से रिलेटेड कुछ दिलचस्प मुद्दे आपको बताऊंगा। जैसे आपने सुना होगा ये 21वीं सदी चल रही है, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी। क्या होता है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी? जैसे हम कई बार कहते हैं कुतुब मीनार थर्टीन सेंचुरी में बना, तो वो कब बना, ऐसे मुद्दे। और दूसरी बात, सदी का आखिरी दिन, पहले शुरुआत में यहां से करूं, पहले सदी का आखिरी दिन इनके अलावा आपको पता है और कोई नहीं हो सकता है। सदी मतलब century, the last day of the century सिर्फ यही हो सकते हैं और कोई नहीं हो सकता। और कौन मतलब यहां पर कौन कौन मिसिंग है? ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे, यानी कि मंगलवार, बृहस्पतिवार और शनिवार, ये तीन दिन कभी भी सेंचुरी के आखिरी दिन नहीं हो सकते हैं, कभी भी नहीं हो सकते, सिर्फ यही हो सकते हैं, संडे, मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे। आप बोलोगे सेंचुरी का आखिरी दिन होता कौन सा है? 31 दिसंबर लाइक 1900, जिसके पीछे दो जीरो आती है उसको बोलते हैं century. Century like for example, कई लोग इसको गलत समझते हैं, वो क्या कहते हैं कि 31 दिसंबर 1899 सदी का आखिरी दिन होता है। हम्म, सदी मतलब सेंचुरी, और सेंचुरी होता है जिसके पीछे दो जीरो आती हो। लाइक फॉर एग्जाम्पल 1900, दो जीरो, 2000, 31 दिसंबर 2020 के पीछे दो जीरो, ठीक है ना, 1800, 1700, 1600, 1500, तो 31 दिसंबर और ये शताब्दी सेंचुरी, इनका आखिरी दिन केवल इनमें से हो सकता है। जैसे आपने सुना होगा सचिन तेंदुलकर ने एक सेंचुरी मारी, तो मतलब एक के पीछे दो जीरो, डबल सेंचुरी मारी मतलब दो के पीछे दो जीरो, तीन सेंचुरी मारी मतलब तीन के पीछे तीन जीरो, दो जीरो, सॉरी माफी चाहूंगा, दो जीरो, पांच सेंचुरी, पांच के पीछे दो जीरो। लोग क्या कह देते हैं, लोग ये समझते हैं कि सेंचुरी होता है 31 दिसंबर 1900 नहीं, 1900 से एक साल पहले 1899, 1899 इसको सोचते हैं। तो एक बात बताओ, अगर सचिन तेंदुलकर या विराट कोहली 99 रन पे है, 99 लास्ट में 99 है, तो क्या उसकी सेंचुरी हो चुकी है? डबल ट्रिपल ट्रिप कुछ भी क्या हो चुकी है? नहीं नहीं नहीं, 99 नहीं, पीछे दो जीरो होने चाहिए तभी शताब्दी या सदी एक प्रकार से बनती है। एक शतक, दो शतक, तीन शतक, चार शतक। सचिन तेंदुलकर ने 100 शतक मार दिए, मतलब एक प्रकार से 100 के पीछे दो जीरो, सॉरी 100 के पीछे दो जीरो, इस प्रकार से। मेरी बात समझ में क्या? अब यहां पर एक और बात समझना, एक और बात समझना, और वो ये है, चलो ये तो आपको समझ में आ गया होगा। अब एक और बात समझना, अगर आखिरी दिन ये हो सकता है तो अगला दिन कौन सा होगा अगली सेंचुरी का? मतलब अगर 31 दिसंबर 1900 को संडे है तो 1 जनवरी 1901 को नेक्स्ट सेंचुरी का पहला दिन, मतलब किसी भी शताब्दी का पहला दिन, सेंचुरी का पहला दिन, इनके अलावा कोई नहीं हो सकता। क्योंकि अगर 31 दिसंबर आखिरी दिन, 31 दिसंबर को अगर संडे है तो अगले दिन, अगले दिन 1 जनवरी को मंडे होगा।
ये तो अगर यहाँ पर मंडे है आखिरी दिन तो अगले दिन ट्यूसडे होगा, और अगर आखिरी दिन वेडनेसडे है तो अगले दिन थर्सडे होगा, और अगर आखिरी दिन फ्राइडे है तो अगले दिन सैटरडे होगा। तो ये वो दिन है जो किसी भी शताब्दी के पहले दिन हो सकते हैं। तो पहले दिन कौन-कौन से हो सकते हैं? वो ये है। और आखिरी दिन कौन-कौन से हो सकते हैं? वो ये है। और शताब्दी किसको बोलते हैं? जिसके पीछे दो ज़ीरो लगती है उसको बोलते हैं। अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन आपको दिलचस्प लगेगा कि ऐसा कौन सा दिन है जो आखिरी भी पॉसिबल है और पहला भी पॉसिबल है। तो आप ध्यान से देखना, इधर आपको केवल मंडे ऐसा दिखाई देगा जो दोनों में कॉमन है, यानी कि मंडे एक ऐसा दिन होता है जो किसी सेंचुरी का पहला भी हो सकता है और किसी कोई ना कोई किसी ना किसी सेंचुरी का आखिरी भी हो सकता है। अकेला यही एक कॉमन निकलकर आ सकता है। उम्मीद करता हूँ ये बात समझ में आई होगी। और हां, जैसे कि मैंने आपको बताया, आखिरी दिन होता है 31 दिसंबर 1900, यानी कि 1900 शताब्दी का एक प्रकार से आखिरी दिन है वो। हम 1900 शताब्दी का, यानी कि ये शताब्दी शुरू कब से हुई थी? 1 जनवरी 1801 से लेकर 31 दिसंबर 1900 तक की। इसलिए हम बोलते हैं नाइनटीन्थ सेंचुरी। और नाइनटीन सेंचुरी में जब हम इशारा कर रहे होते हैं, हम बोल रहे होते हैं जनरली मोटे तौर पर 1801, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 15, अठारह सौ पचानवे, अठारह सौ छियानवे, अठारह सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ। इसलिए अगर कोई घटना 1800 की लाइन में हुई है, लाइक अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, तो वो 19वीं शताब्दी में हुई है। इसलिए हम बोलते हैं नाइनटीन सेंचुरी, नाइनटीन्थ सेंचुरी। तो अगर, अगर मैं कहता हूँ इकतीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर तेरह सौ, तो ये तेरहवीं शताब्दी का आखिरी दिन है, तेरहवीं शताब्दी का आखिरी दिन। अर्थात इस शताब्दी सेंचुरी की शुरुआत हुई थी 1 जनवरी 1201 से। 1 जनवरी 1201, 1210, 1220, 25 होते हुए 1290, पचानवे, छियानवे, सतानवे, अठानवे और अब 1300। इसलिए हम बोलते तेरहवीं शताब्दी है, तेरहवीं शताब्दी का आखिरी दिन, आखिरी दिन तेरहवीं शताब्दी। लेकिन होती घटनाएँ 1200 के आसपास की है। तो अगर आपसे कोई कहता है कि कुतुब मीनार, कुतुब मीनार 1233 के आसपास बना, मुझे ध्यान नहीं है, मुझे ध्यान नहीं है, इसी के आसपास बना था, मुझे इतना पता है। अगर कुतुब मीनार जो दिल्ली में है 1233 में बना है, तो कब बना है? तेरहवीं शताब्दी में। और इसी प्रकार से 31 दिसंबर, 31 दिसंबर 2000, ये 20वीं शताब्दी का आखिरी दिन है।
ट्वेंटी सेंचुरी अर्थात 1 जनवरी 1901 से लेकर 31 दिसंबर आखिरी दिन 20वीं शताब्दी का आखिरी दिन यह होता है। इसलिए अगर आपसे कोई कहता है भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ, तो भारत 20वीं शताब्दी में आजाद हुआ, ट्वेंटी सेंचुरी में। और इसी प्रकार से यह चल रही है 21वीं शताब्दी। 21वीं शताब्दी जिसकी शुरुआत 1 जनवरी 2001 से लेकर 31 दिसंबर, 31 दिसंबर, अ, 2100 तक चलेगी, 2100 तक। 2023 चल रहा है, 2024, 25, 2050, 60, 2090, 2095, 2096, 97, 98, 99, 2099, 2099, 2099 के बाद 2100, 2100, 2100 का आखिरी दिन। तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए। तो अगर कोई कहता है हर्षवर्धन छठी सत-, सातवीं शताब्दी में था, मतलब 600 की लाइन में था। अगर कोई कहता है ईस्ट इंडिया कंपनी 17वीं शताब्दी में आई थी, सेवनटीन्थ सेंचुरी में, तो 1600 की लाइन में आई थी। मैं उम्मीद करता हूं ये सारी बातें समझ में आ गई होगी। ऐसी और क्वेश्चन लेकर आऊंगा, मैं फिर आऊंगा, आपको पता है मैं जरूर आऊंगा। नमस्कार।